हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सन्मय प्रकाश और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari job news. ये रोजगार समाचार है मार्च दो हज़ार बीस के फर्स्ट वीक का और इसमें बीस विभागों में देश भर के पंद्रह हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन है। इसे केंद्र सरकार द्वारा जारी Employment News से तैयार किया गया है। शॉर्ट में इन्फॉर्मेशन दी है मैंने, डिटेल देखने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन को चेक कर सकते हो। और आपको बता दूं कि चाहे टेंथ किया हो, चाहे पीजी किया हो, चाहे कोई भी डिग्री ली हो, सबके लिए यहाँ पर जॉब के मौके सरकारी अवेलेबल हैं। तो पहली वैकेंसी है राजधानी कॉलेज से, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में। ओके, यहाँ पर पंद्रह पद हैं M T S, senior assistant, laboratory assistant के लिए। योग्यता होनी चाहिए टेंथ या ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन या एम सी ए या एम एस सी या बीटेक या बी ई, मतलब इनमें से कोई भी डिग्री है तो आप अप्लाई कर सकते हो संबंधित पद के लिए। एज लिमिट है maximum thirty five years, last date है चौदह मार्च। एप्लीकेशन फ़ी देखिए सौ रुपये से ढाई सौ रुपये के बीच में है और सैलरी अट्ठारह हज़ार रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ तक चली जाती है। ओके, अगली वैकेंसी एम एस सी bank में है। इसका फुल फॉर्म है the Maharashtra state cooperative bank. ये गवर्नमेंट बैंक है महाराष्ट्र का। यहाँ पर पद है टोटल एक सौ चौंसठ। ओके, कौन कौन से पद हैं? Clerk, junior officer, officer grade two और ज्वाइंट मैनेजर। योग्यता होनी चाहिए सिंपल ग्रेजुएशन या पीजी या बीई या बीटेक या एमसीए। एज लिमिट की बात करें तो इक्कीस से चालीस साल है। लास्ट डेट सोलह मार्च दो हज़ार बीस है। एप्लीकेशन फ़ी पाँच सौ नब्बे से लेकर एक हज़ार सात सौ सत्तर रुपये तक है। बहुत ज़्यादा है एप्लीकेशन फ़ी। पहले हज़ार रुपये तक जाता था, अब तो सत्रह सौ सत्तर रुपये तक जाने लगा है। मतलब लगातार फॉर्म के फ़ी बढ़ते जा रहे हैं, कमाल है। और इस वैकेंसी के लिए जो सैलरी मिलेगी वो तीस हज़ार से सत्तर हज़ार रुपये है। फॉर्म इसका ऑनलाइन भरा जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हो डिटेल फॉर्म भी। अगली वैकेंसी लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन से है, यानी एल आई सी से है। यहाँ पर एक सौ अड़सठ पद हैं असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर यानी ए ए ओ के लिए। योग्यता होनी चाहिए ग्रेजुएशन विद सी ए या आर्किटेक्चर या लॉ या I T या पीजी डिग्री। ओके, ये इसका मतलब होता है बीमा। ओके, बीमा मतलब इंश्योरेंस में। एज लिमिट की बात करें तो इक्कीस से तीस साल है। लास्ट डेट है पंद्रह मार्च। एप्लीकेशन फ़ी पचासी से सात सौ रुपये के बीच में है और सैलरी बत्तीस हज़ार सात सौ पंचानवे रुपये। फॉर्म इसका ऑनलाइन भरा जाएगा। अगली वैकेंसी भी एल आई सी से ही है। यहाँ पर पचास पद हैं असिस्टेंट इंजीनियर के लिए। योग्यता होनी चाहिए बीटेक या बीई। एज लिमिट है इक्कीस से तीस साल। लास्ट डेट है पंद्रह मार्च। एप्लीकेशन फ़ी वही है पचासी से सात सौ रुपये के बीच में और सैलरी बत्तीस हज़ार सात सौ पंचानवे रुपये। इसका भी फॉर्म ऑनलाइन भरा जा रहा है। अगली वैकेंसी महाराष्ट्र सिक्योरिटी फोर्स से है। ये गवर्नमेंट का सिक्योरिटी फोर्स है। यहाँ सात हज़ार पद है। ओके, योग्यता होनी चाहिए twelfth pass only. Okay, age limit है अठारह से अट्ठाईस साल। लास्ट डेट है दस मार्च। एप्लीकेशन फ़ी ढाई सौ रुपये है और सैलरी सत्रह हज़ार रुपये पर मंथ है। फॉर्म इसका ऑनलाइन भरा जाएगा।
आगे बढ़ने से पहले आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं कि दो हज़ार उन्नीस का जो करंट अफेयर्स है उसका बुक अवेलेबल है, बेस्ट है आप लोगों के लिए, तमाम एग्जामिनेशन के लिए, चाहे एस एस सी का सी जी एल हो या फिर एस एस सी का सी एच एस एल हो। अगर आप सी एच एस एल का भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो उसके लिए बहुत ही काम आएगा आपको। ओके, और रेलवे के एग्जाम में भी बहुत काम आएगा। Amazon पे अवेलेबल है और उसका पी डी एफ भी अवेलेबल है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में, तो आप देख सकते हो। और हाँ, दो हज़ार बीस का जनवरी फरवरी का भी करंट अफेयर्स अवेलेबल है, उसका पी डी एफ डिस्क्रिप्शन check कर लेना। अगली वैकेंसी है ये दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी में, दिल्ली में। यहाँ पर इकतीस पद हैं, M T S, L D C, U D C, motor driver, library clerk, okay, या और इंफॉर्मेशन असिस्टेंट। तो ये इतने तरह के पद हैं और इसके लिए योग्यता होनी चाहिए टेंथ पास या ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन या diploma in library and information science. Okay, और लास्ट डेट है फॉर्म भरने के लिए पाँच मार्च, नज़दीक है। एप्लीकेशन फ़ी ये डेढ़ सौ से तीन सौ रुपये के बीच में और सैलरी आप देख रहे हो अट्ठारह हज़ार रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार रुपये तक सैलरी चली जाती है। फॉर्म ऑनलाइन भरा जाएगा तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। अगली वैकेंसी है एम पी एस सी से, यानी महाराष्ट्र पब्लिक सर्विस कमीशन। यहाँ पर पद जो है वो है police sub inspector, assistant section officer और स्टेट टैक्स इंस्पेक्टर। ओके, देश भर के युवा अप्लाई कर सकते हैं और इस एग्ज़ाम का नाम है Maharashtra subordinate services non gazetted group B combined preliminary examination. योग्यता होनी चाहिए ग्रेजुएशन, सिंपल, एज लिमिट है अठारह से तैंतालीस साल। लास्ट डेट है फॉर्म भरने के लिए उन्नीस मार्च। एप्लीकेशन फ़ी आप देख रहे हो और सैलरी अच्छी खासी मिलती है इसमें। ओके, देश भर के युवा अप्लाई कर सकते हैं। अगली vacancy Haryana staff selection commission से है, एच एस एस सी। यहाँ पर ग्यारह सौ सैंतीस पद हैं, supervisor, store keeper, store clerk, junior mechanic, pharmacist, laboratory mechanic and others. योग्यता होनी चाहिए टेंथ पास या twelfth with I T I या फार्मासिस्ट या इंजीनियरिंग या ग्रेजुएशन। ओके, एज लिमिट की बात करें तो सत्रह से बयालीस साल है। एप्लीकेशन जो डेट है अप्लाई का वो तीन मार्च से शुरू होकर चौबीस मार्च तक होगा। एप्लीकेशन फ़ी आप देख रहे हो ये तेरह रुपये से लेकर एक सौ पचास रुपये के बीच में है और सैलरी अच्छी खासी है, पाँच हज़ार दो सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक ये जो सैलरी मिल सकती है। यहाँ पर फॉर्म ऑनलाइन भर जाएंगे तीन मार्च से। अगली vacancy U K triple S C से है, उत्तराखंड में। यहाँ पर एक सौ उनचास पद हैं, पशुधन प्रसार अधिकारी, ओवरसीयर यानी इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर स्किल। योग्यता होनी चाहिए ग्रेजुएशन इन बायोलॉजी या एग्रीकल्चर या एनिमल हस्बेंड्री या ट्वेल्थ पास होने चाहिए विद एग्रीकल्चर या साइंस स्ट्रीम में। साइंस स्ट्रीम में अगर ट्वेल्थ है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, या बी एस सी बायोलॉजी या एग्रीकल्चर। एज लिमिट है अट्ठारह से बयालीस साल। लास्ट डेट है इकतीस मार्च। एप्लीकेशन फ़ी डेढ़ सौ से तीन सौ रुपये के बीच में और सैलरी आप देख रहे हो, फॉर्म ऑनलाइन भरा जा रहा है। ओके, अगली वैकेंसी छत्तीसगढ़ व्यापम से है। यहाँ पर एक सौ चौवालीस पद हैं, असिस्टेंट डेटा एंट्री ऑपरेटर और स्टेनो टाइपिस्ट के लिए।
योग्यता होनी चाहिए ट्वेल्थ विद शॉर्ट हैंड या टाइपिंग आपको आना चाहिए। एज लिमिट अठारह से चालीस साल है। लास्ट डेट है आठ मार्च। एप्लीकेशन फ़ी दो सौ से साढ़े तीन सौ रुपये है और सैलरी आप देख रहे हो अच्छी खासी है। देश भर के युवा अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म ऑनलाइन भरा जा रहा है। अगली vacancy Central Mine Planning and Design Institute से है। यहाँ पर सत्रह पद हैं, स्टेनोग्राफर डिप्टी सर्वेयर माइन। योग्यता होनी चाहिए टेंथ पास या टेंथ प्लस आपके पास होना चाहिए surveyor certificate. Okay, tenth pass के साथ साथ सिंपल टेंथ पास भी है तो अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट है अठारह से तीस साल। अप्लाई जो डेट है वो एक मार्च से तीस मार्च तक है। Application fee five hundred rupees है और सैलरी ठीक ठाक है, आप देख रहे हो। और झारखंड में ये जॉब मिलेगी आपको, ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं। अगली वैकेंसी ये एस एस सी से है। यहाँ पर फेज़ एट के लिए वैकेंसी चल रही है। तेरह सौ से ज़्यादा पद हैं इसमें फेज़ एट के लिए और योग्यता होनी चाहिए tenth pass, simple tenth pass भी है तो भी संबंधित पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं या टेंथ प्लस टू या ग्रेजुएशन। एज लिमिट है अठारह से तीस साल। लास्ट डेट है बीस मार्च। एप्लीकेशन फ़ी ये हंड्रेड रुपीज़ है फॉर जनरल एंड O B C और अदर्स के लिए नहीं लगेगा। और सैलरी ठीक ठाक मिल जाएगी, फॉर्म ऑनलाइन भरा जाएगा। इसको थ्रू आप देश भर में जो सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑफिसेज हैं वहाँ पर नियुक्त हो सकते हैं। अगली vacancy North Eastern Hill University में, यहाँ पर नौ पद हैं, सेक्शन ऑफिसर और असिस्टेंट। योग्यता होनी चाहिए graduation, maximum age limit forty years है, लास्ट डेट सोलह मार्च है और सैलरी आप देख रहे हो। ओके, अगली वैकेंसी इंडियन नेवी से है। यहाँ पर छः पद हैं, योग्यता होनी चाहिए ten plus two. Okay, age limit की बात करें तो अट्ठारह से पच्चीस साल है, लास्ट डेट है छः मार्च। सैलरी अच्छी खासी है, लेकिन फॉर्म ऑफलाइन भरा जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन में डिटेल देख सकते हो आप। अगली vacancy high court of Delhi से है। यहाँ पर एक सौ बत्तीस पद हैं, junior judicial assistant restorer, okay, group C के लिए। योग्यता होनी चाहिए ग्रेजुएशन प्लस टाइपिंग आना चाहिए। एज लिमिट की बात करें तो अट्ठारह से सत्ताईस साल है। एप्लीकेशन डेट जो है वो लास्ट डेट ग्यारह मार्च है और फी जो है आप देख रहे हो तीन सौ से छः सौ रुपये के बीच में है। सैलरी अच्छी खासी मिलती है, फॉर्म ऑनलाइन भरा जा रहा है। अगली वैकेंसी बी एस एफ में है। यहाँ पर तीन सौ सत्रह पद हैं, plumber, car painter, technician, machinist, okay, तो ये सब पद हैं। योग्यता होनी चाहिए टेंथ या ट्वेल्थ या डिप्लोमा या इंजीनियरिंग डिग्री या एक्सपीरियंस होना चाहिए। ओके, इसके साथ साथ एज लिमिट बीस से अट्ठाईस साल है, लास्ट डेट है पंद्रह मार्च। एप्लीकेशन फ़ी सौ से दो सौ रुपये बीच में है और सैलरी आप देख रहे हो। अगली वैकेंसी राजस्थान से है। यहाँ पर एक हज़ार चौवन पद है जूनियर इंजीनियर के लिए। ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन है। ओके, एज लिमिट है अठारह से चालीस साल। अप्लाई डेट है चार मार्च से दो अप्रैल।
और जो फॉर्म भरा जाएगा वो ढाई सौ से साढ़े चार सौ रुपये फ़ी है फॉर्म का। अगली वैकेंसी यू पी एस सी से है। यहाँ पर सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के लिए फॉर्म भरे जा रहे हैं। इतने पद हैं आप देख रहे हो, और पद कौन कौन से हैं तो I A S, I P S, I R S, I F S and others, बहुत तरह तरह के पद हैं, बेहतरीन। हाँ, योग्यता होनी चाहिए self graduation. Okay, age limit है इक्कीस से बत्तीस साल। लास्ट डेट है फॉर्म भरने के लिए तीन मार्च, बहुत नज़दीक है। अगर इसके बाद आप देख रहे हो ये वीडियो तीन मार्च के बाद, तो ऑप्शन नहीं है आपके लिए। ओके, फी हंड्रेड रुपीज़ है और सैलरी बेहतरीन है, इससे बेहतर जॉब तो कुछ हो ही नहीं सकती। तो दोस्तों ये था रोजगार समाचार मार्च दो हज़ार बीस के फर्स्ट वीक का। और आपको बता दूं कि दो हज़ार उन्नीस का जो करंट अफेयर्स है उसका बुक अवेलेबल है, आप देख सकते हो, Amazon से आप ले सकते हो। ओके, काफ़ी अच्छे खासे कंटेंट है इसमें। और दो हज़ार बीस का जो करंट अफेयर्स है वह भी अवेलेबल हो गया है जनवरी और फरवरी का, तो आप ले सकते हो, देख सकते हो। ओके, और हाँ, जिन लोगों ने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना। ये जो रोजगार समाचार है वो हम लोग हर संडे की रात आठ बजे अपलोड करते हैं।